Welcome students, आज का हमारा टॉपिक रहेगा अवलेह कल्पना। अवलेह कल्पना Bhaishajya kalpana की एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट फार्मास्यूटिकल प्रोसेस है। Bhaishajya kalpana में मेनली दो टाइप्स के कल्पनाओं का वर्णन किया गया है, जो प्राइमरी और सेकेंडरी में हम क्लासीफाई कर सकते हैं। प्राइमरी हो जाती है पंचविध कषाय कल्पना, जो हमारी बेसिक या भौतिक कल्पनाएं हैं। यही कल्पनाएं पूरी Bhaishajya kalpana का बेसिस भी हैं और इन्हीं पंचविध कषाय कल्पना को बेस लेकर के अन्य कल्पनाएं यानी कि सेकेंडरी कल्पनाओं का डिस्क्रिप्शन हमें अपने शास्त्रों में मिलता है। तो प्राइमरी कल्पनाएं मेनली पंचविध कषाय कल्पना रहती है, जिसमें स्वरस, कल्क, क्वाथ, हिम और फांट, ये पांच चीज़ें, ये पांच कल्पनाएं इसमें रहती हैं। और सेकेंडरी Bhaishajya kalpana जो है उसमें जैसे चूर्ण, वटी, स्नेह, आसवरिष्ठ या अवलेह कल्पना आदि का वर्णन हमें सेकेंडरी कल्पना में हम इसको क्लासीफाई कर सकते हैं। पंचविध कषाय कल्पना का वर्णन हमें सबसे पहले चरक संहिता में भी मिलता है और उसके बाद में जितनी भी हमारी संहिताएं आई हैं या रस या भैषज्य की जो संहिताएं या बुक्स हमारी जो टेक्सचुअल बुक्स हैं उनमें ये पंचविध कषाय कल्पना का बेसिस वर्णन उसमें मिलता है। जो सेकेंडरी कल्पनाएं हैं चूर्ण, वटी, स्नेह, ये हमें उसके बाद की कल्पनाओं में आ, आ, हमें मिलता है। नेक्स्ट है कि इसमें introduction की यदि हम बात करें अवलेह कल्पना की, जैसा कि हमारा आज का टॉपिक है, तो उसमें अवलेह कल्पना जो है वो एक सेमी सॉलिड डोसेज फॉर्म हमारी रहती है। सेमी सॉलिड डोसेज फॉर्म का मतलब है कि इस कल्पना में जो औषध निर्माण किया जाता है उसकी जो कंसिस्टेंसी होती है it is semi solid in nature. इसकी प्रेपरेशन या मैन्युफैक्चरिंग में हमें क्वाथ चाहिए होता है, चूर्ण चाहिए होता है, कोई स्वीटनिंग एजेंट, स्वीटनिंग एजेंट जिसमें कोई चाशनी वगैरह बनाने के लिए चीनी है या गुड़ है, फिर स्नेह में जैसे घृत है या तिल तैल है, और उसके बाद प्रक्षेप द्रव्य या सुगंधी द्रव्य इसमें बाद में ऐड किए जाते हैं। चरक संहिता में भी इसमें फार्मास्यूटिकल प्रेपरेशंस इसकी बताई गई हैं अवलेह कल्पना की, जैसे कि च्यवनप्राश है या फिर ब्रह्म रसायन है, इनका वर्णन हमें चरक संहिता में मिलता है। इसके फार्मास्यूटिकल प्रिंसिपल्स, फार्मास्यूटिकल प्रिंसिपल्स का मतलब है कि जो हमारे प्रिंसिपल्स या जिन नियमों के आधार पर इसकी हम प्रेपरेशन करते हैं, मैन्युफैक्चरिंग करते हैं, उसकी इलाबोरेट वर्णन हमें शारंगधर संहिता में मिलता है। यदि हम अवलेह की बात करें तो इसकी जो एटिमोलॉजी है, जो ये शब्द बना है लिहि आस्वादने, जिसका अर्थ है कि भोज्य पदार्थ, ऐसा भोज्य पदार्थ जिसको चाट करके खाया जाए। तो यह जो हमारी कल्पना बनती है इसको हम सेमी सॉलिड रहती है तो इसलिए हम उसको चाट करके उसको खाया जाता है, या फिर which can be taken with the help of a spoon, तो सेमी सॉलिड ये रहता है। तो ये इसकी डेफिनेशन है जो हमें शारंगधर संहिता के मध्यम खंड के आठवें अध्याय में मिलती है कि क्वाथ आदि नाम पुनः पाकात कथ्यते सा रसक्रिया सो अवलेहश्च लेह स्यात् तन्मात्रा स्यात् पलुन्मिता। अर्थात कि औषध द्रव्य के क्वाथ आदि आदि में जैसे हम स्वरस इंक्लूड कर सकते हैं, हिम इंक्लूड कर सकते हैं, इनको दोबारा से पकाने के पश्चात जब गाढ़ा एवं चाटने योग्य हो जाए उसको रस क्रिया या अवलेह कहा जाता है। आचार्य शारंगधर ने इस प्रक्रिया को रसक्रिया कहा है और अवलेह और लेह को इसका ही पर्याय बताया है। तो यहाँ पे हमारे सिनोनिम्स आते हैं कि according to consistency of the substance of avaleha various synonyms are given. जो पर्याय हैं उसमें अवलेह है, लेह है, लेह है, रसक्रिया है या घन है। आगे बात करते हैं कि जब हमें अवलेह कल्पना का निर्माण करना है तो उसमें हमें किन किन इंग्रेडिएंट्स की रिक्वायरमेंट रहती है। तो सबसे पहला तो उसमें रहता है द्रव द्रव्य। द्रव द्रव्य मतलब जो एक्वस मीडियम हमारा रहेगा, उसमें कषाय है, स्वरस है या उसी प्रकार का कोई अन्य लिक्विड मीडियम। उसमें प्रक्षेप या चूर्ण द्रव्य डाले जा सकते हैं। चूर्ण द्रव्य जो डालते हैं वो हम पाक के दौरान डालते हैं और जो प्रक्षेप द्रव्य हैं वो पाक के पश्चात उसमें डाले जाते हैं। प्रक्षेप में नॉर्मली वॉलेटाइल ऑयल्स या एसेंशियल ऑयल्स का कंपोनेंट रहता है। सबस्ट्रेट या मधुर द्रव्य जिसके हम चाशनी जिसकी बनाते हैं या बेस जिस चीज़ का बनता है जिसमें अवलेह का निर्माण किया जाए, तो वो उसमें चीनी रहती है या गुड़ रहता है। इसमें स्नेह भी डाला जा सकता है, जिस जिस एग्जाम्पल में या जिस औषध द्रव्य अवलेह के निर्माण में यदि स्नेह का वर्णन किया गया है घटक द्रव्य के रूप में, तो उसमें हम स्नेह भी इसमें डालते हैं। तो उसमें या तो गोघृत रहता है या फिर तिल तेल, जो जिंजली ऑयल है उसको तिल तेल ही कहा जाता है। और इसमें कुछ एडिटिव्स उसके बाद में डालते हैं, जैसे शहद है, मधु या कोई भस्म उसमें मिलानी है तो शहद जो है वो हमेशा पाक के पश्चात ही डाला जाता है जब अवलेह स्वांग शीतल हो जाता है।
इसमें एक कंसेप्ट आता है कि रस क्रिया किसे कहते हैं, रस क्रिया और अवलेह। तो आचार्य शारंगधर ने रस क्रिया और अवलेह को एक दूसरे का पर्याय ही माना है, लेकिन यदि हम इसकी डिस्क्रिप्शन हम पढ़ते हैं तो उसमें हमें एक बेसिक सा डिफरेंस मिलता है, तो वो इसको अभी हम देखते हैं। क्वाथ रस क्रिया में क्वाथ, स्वरस और हिम, इनमें से किसी भी द्रव्य को यदि अग्नि पर दोबारा से पकाकर गाढ़ा कर लिया जाए तो उसे रस क्रिया कहते हैं। इसमें हम कोई जो मधुर द्रव्य है, मीठा है या चाशनी है, उसकी प्रेपरेशन नहीं करते। इसमें हमें यदि चूर्ण मिलाना हो तो उसका प्रक्षेप मिलाया जा सकता है। इसमें शर्करा और गुड़ आदि पदार्थ मिलाना आवश्यक नहीं होता रसक्रिया में। और इसी विधि को रसक्रिया कहते हैं, जिसमें कि हम द्रव्य के क्वाथ को या उसके स्वरस को गाढ़ा करके और वो चाटने योग्य जो हमारे पास औषध द्रव्य प्राप्त हो रहा है उसको ही रसक्रिया कहा जाता है। आचार्य डल्हन के अनुसार रसक्रिया की तीन अवस्थाएं हैं। उसमें सबसे पहली है बिल्कुल पतली राव जैसी जो रहे उसे फानित कहा जाता है। थोड़ी गाढ़ी जो रहेगी उसे अवलेह कहा जाता है, और अधिक गाढ़ी जिस जिसके द्वारा गोली या वटी बनाई जा सके उसको हम घन कहते हैं। तो यदि रसक्रिया के हम एग्जाम्पल्स की बात करें तो इसमें एक तो गुड़ुची घन बन सकता है, गुड़ुची घन बनता है, रसांजन जो है वो दारू हरिद्रा से बनता है, मुसब्बर जो है वो एलोवेरा से निर्माण उसका किया जाता है। अब यदि हम अवलेह के पाक निर्माण की बात करें कि इसकी विधि किस प्रकार से रहती है, तो इसमें सबसे पहले हमें लिक्विड मीडियम ही चाहिए। तो लिक्विड मीडियम में स्वरस या क्वाथ आदि जिस भी द्रव्य का है, जिन द्रव्यों का यदि सूखे द्रव्य बताए गए हैं तो उनका हमें क्वाथ का निर्माण करना है, वो क्वाथ के प्रिंसिपल्स के द्वारा उसका निर्माण किया जाएगा। और यदि हमें स्वरस फॉर्मूले में हमें स्वरस कहा गया है, जैसे वासा अवलेह में वासा का स्वरस, पंच, वासा के पंचांग का स्वरस बताया गया है, तो स्वरस उसमें हमें लेना है। तो ये लिक्विड मीडियम में हमें शर्करा या गुड़ या मिश्री आदि मिला करके उसका अग्नि पे पाक करना है। जब उसका पाक करेंगे तो उसमें दो तार की चाशनी हमारी तैयार हो जाती है। उसके पश्चात उसको जो अन्य औषध द्रव्य के यदि चूर्ण उसमें बताए गए हैं तो वो चूर्ण हमें बिल्कुल फाइन करके उसमें मिलाना है। और उसके जब वो पाक हो जाता है उसे हमें चूल्हे से हटा लेना है और उसमें हमें प्रक्षेप द्रव्य या सुगंधित द्रव्य जो है वो उसमें मिलाए जाते हैं। और जब प्रक्षेप द्रव्य भी मिलाने के बाद जब वो पूरा आपका स्वांग शीतल हो जाता है, बिल्कुल ठंडा हो जाता है, तो उसमें यदि मधु मिलाने का वर्णन है तो उसमें मधु भी मिलाया जा सकता है। इसके निर्माण में एक थोड़ा सा चेंज ये भी आता है कि कुछ द्रव्य, कुछ फॉर्मूले में या कुछ औषध निर्माण में कई बार पिष्टी का भी वर्णन आता है कि यदि हमें पिष्टी किसी औषध द्रव्य की मिलानी है, जैसे कि हम च्यवनप्राश निर्माण करते हुए करते हैं तो उसमें आंवला पिष्टी का वर्णन आया है। तो आंवला पिष्टी को सबसे पहले क्या करते हैं कि आंवलों को हम उबाल लेते हैं, उसको पिष्टी बना लेते हैं जिसमें उसका बीज अलग हो जाता है। पिष्टी का मतलब है कि हमारा वो पेस्ट बन जाता है। उस पेस्ट को हम फिर घृत या तैल या जो भी स्नेह द्रव्य बताया गया है उसमें अच्छी प्रकार से उसको फ्राई कर लेते हैं, उसको भर्जित कर लेते हैं। और उसके बाद जो अन्य क्वाथ द्रव्य हैं उसमें क्वाथ निर्माण किया जाता है, अन्य औषध द्रव्यों का क्वाथ मिलाया जाता है। उस क्वाथ में फिर हम चीनी मिला करके उसकी चाशनी तैयार करते हैं और उस चाशनी में ये जो पिष्टी जो हमने फ्राई की है इसको हम डाल देते हैं। और उसके पश्चात वही जब प्रक्षेप द्रव्य डाल, जब उसका पाक हो गया, उसको अग्नि से हटाने के बाद उसमें प्रक्षेप द्रव्य डाले जाएंगे और प्रक्षेप द्रव्य डालने के बाद जब वो ठंडा हो जाता है तो उसमें फिर शहद मिलाया जाता है। तो ये दो इसमें वेरिएशंस रहती हैं। इसके आगे आता है कि हमें यदि निर्दिष्ट मान हमें किसी फॉर्मूले में, फार्मूलेशन कंपोजिशन में निर्दिष्ट मान किसी औषध द्रव्यों का है तो तो ठीक है, अन्यथा एक सामान्य सिद्धांत है कि यदि चीनी एवं गुड़ से पाक करना है तो उसके लिए हमें चीनी की मात्रा चूर्ण से चार गुना लेनी है। गुड़ के साथ यदि पाक करना है तो उसमें गुड़ की मात्रा हमें चूर्ण से दो गुना लेनी है और यदि उसमें केवल स्वरस या क्वाथ आदि की ही मात्रा है तो वो चार गुना चूर्ण उसमें लेना है। प्रक्षेप द्रव्य सदैव अग्नि से हटा करके ही डालने चाहिए और मधु सदैव स्वांगशीत होने पर ही डालना चाहिए। इसके आगे आता है कि अवलेह सिद्धि के लक्षण क्या हैं। हमें कैसे पता लगेगा कि हमारा जो अवलेह निर्माण किया गया है वो पूर्ण हो गया है। तो इसमें सुपक्वे तंतुमत्वं स्याद अवलेहो अपसु मजति स्थिरत्वं पीड़िते मुद्रा गंध वर्ण रसोद्भव। तो ये शारंगधर ने सात प्रकार के अवलेह सिद्धि के लक्षण बताए हैं। तो उसमें सबसे पहला तंतुमत्वम, मतलब कि धागे के समान या थ्रेड लाइक अपीयरेंस उसकी हो जाती है। जले निमज्जनम, यदि हम उस अवलेह को एक चम्मच से उठा करके पानी में यदि डालेंगे तो वो पानी में नीचे जा कर के बैठ जाएगा। स्थिरत्व, स्थिर रहता है, मतलब कि वो एक प्लेट में यदि आपने डाला है तो वो उसमें फैलेगा नहीं, वो वहाँ पे स्थिर रहेगा। अंगुली मुद्रा, यदि हम अपनी अंगुली से उसके ऊपर टच करेंगे तो उसमें हमारे फिंगरप्रिंट्स उसमें लग जाएंगे। गंध उद्भव, जो उसमें कैरेक्टरिस्टिक स्मेल है या जो गंध है उसकी कैरेक्टरिस्टिक रहेगी जो हमने औषध द्रव्य उसमें डाले हैं। इसी प्रकार से वर्ण भी उसका कैरेक्टरिस्टिक ही रहता है, लेकिन जनरली वो एक ब्राउन से कलर का अवलेह का निर्माण रहता है, लेकिन जो औषध द्रव्य डालें उसके हिसाब से वो थोड़ा सा वेरी भी कर सकता है। और रस उद्भव, जो स्पेसिफिक उसमें टेस्ट है, जैसे द्राक्षा अवलेह है तो वो अधिक मीठा रहेगा क्योंकि उसमें द्राक्षा उसमें बेस द्रव्य है। यदि हम च्यवनप्राश लेंगे तो उसमें आंवले का रस है तो वो थोड़ा सा आंवले के रस का रहेगा। इसकी मात्रा जो है वो स्यात् पलोन्मिता बताया गया है, मतलब एक पल मात्रा बताई गई है जो 48 ग्राम के लगभग रहती है। लेकिन 48 ग्राम की मात्रा थोड़ी अधिक भी मानी जा सकती है, थोड़ी अधिक एक टाइम पर नहीं रोगी ले सकता, तो इसकी मध्यम मात्रा एक कर्ष या एक तोला के आसपास बताई गई है। अनुपान इसमें दूध के साथ कोई भी हम अवलेह ले सकते हैं, किसी कषाय के साथ ले सकते हैं, या रोग अनुसार कोई स्पेसिफिक अनुपान उसके लिए बताया जा सकता है, या चिकित्सकीय परामर्श में जो भी बताया गया है वो अनुपान हमें अवलेह के साथ लेना चाहिए। इसके कुछ एग्जाम्पल्स हैं, जैसे च्यवनप्राश है, वासा अवलेह है, कंटकारी अवलेह, द्राक्षा अवलेह। तो द्राक्षा अवलेह डाइजेस्टिव सिस्टम के लिए बहुत अच्छा है। कंटकारी अवलेह हमारा रेस्पिरेटरी ट्रैक इन्फेक्शन, वासा अवलेह भी हमें सूखी खांसी या रेस्पिरेटरी ट्रैक इन्फेक्शन में हम देते हैं। च्यवनप्राश एक बहुत अच्छा इम्यूनिटी बूस्टर है जो सभी एज ग्रुप्स में लिया जा सकता है। इसके बाद जो कुछ क्वालिटीज़ हैं अवलेह की वो हम इसमें देख सकते हैं कि एक तो इजी टू एडमिनिस्ट्रेशन है, केवल चम्मच से ये आसानी से खाया जा सकता है। इसका जो टेस्ट रहता है, इसकी जो स्मेल रहती है, लगभग मैक्सिमम अवलेह की बहुत अच्छी प्लेजेंट स्मेल और टेस्ट जो है वो सभी का लगभग मीठा रहता है। ये सेफ़ है यूज़ में। इसकी जो एब्जॉर्प्शन है वो मुंह से ही, ओरल कैविटी से ही स्टार्ट हो जाती है। और इसकी शेल्फ लाइफ, मतलब कि जो इसकी एक्सपायरी डेट है वो भी कंपैरेटिवली काफ़ी अधिक रहती है। इसमें हम कोई भी प्रिजर्वेटिव नहीं डालते, केवल जो मधुर द्रव्य है, जो चीनी है या गुड़ है, वो इसमें नेचुरल प्रिजर्वेटिव का ही कार्य इसमें करता है, तो इसलिए इसकी शेल्फ लाइफ भी अधिक रहती है। तो ये अवलेह कल्पना का एक ब्रीफ डिस्क्रिप्शन था।
अभी अवलेह के कुछ एग्जाम्पल्स हम देख लेते हैं। जैसे वासा अवलेह है, तो ये जो रेफरेंस है ये भाव प्रकाश का है राज्यक्ष्मा रोग अधिकार में। तो वासा अवलेह के घटक द्रव्य जैसे पहले भी डिस्कस किया था डिस्कशन में कि वासा स्वरस या वासा क्वाथ, इसमें चीनी लेंगे जो हम बेस लेंगे स्वीटनिंग एजेंट्स में, पिपली चूर्ण, गोघृत और मधु। इसको बनाने की जो विधि रहेगी वो ऐसा है कि वासा पंचांग
को लेकर के उसमें जल मिलाते हैं क्वाथ करने के लिए। तो जो वासा पंचांग की मात्रा है वो चौंसठ तोले, सिक्सटी फोर तोला। इसमें हमने ये अप्रॉक्सीमेशन ली है कि वन तोला is equal to twelve grams और जल एक आढ़क, तो एक आढ़क को यदि हम इक्वेट करें तोला में तो it comes out to be two fifty six तोला, जो three point zero seven two litres के इक्वल रहता है। तो वासा पंचांग का सबसे पहले क्वाथ करते हैं इस रेशो में और इस रेशो में उसको वन बाय फोर्थ तक रिड्यूस करके उस क्वाथ को छान लेते हैं। वो क्वाथ छानने के बाद उसमें चीनी मिला करके चाशनी तैयार की जाती है। जब वो चाशनी दो तार की तैयार हो जाती है तो उसमें पिपली चूर्ण और घृत मिला करके अग्नि से हटा लेते हैं। फिर उसको ठंडा होने देते हैं और ठंडा होने पर, स्वांगशीत होने पर उसमें मधु मिलाकर एक पात्र में सुरक्षित रख लिया जाता है। इसकी मात्रा एक तोला है और अनुपान में इसमें क्षीर, उष्ण जल या चिकित्सा परामर्श के अनुसार जो भी वैद्य ने बताया है वो अनुपान इसमें लिया जा सकता है। इसका प्रयोग राज्यक्ष्मा, कास, श्वास, पार्श्वशूल और रक्तपित्त में किया जाता है। ये एक एग्जाम्पल हम गुडुची घन का देखते हैं। ये हमने डिस्कस किया था पहले कि घन जो है वो रस क्रिया के अंतर्गत बताया गया है और रस क्रिया को ही अवलेह की सिनोनिम या पर्याय भी बताया गया है। तो गुड़ूची घन बनाने के लिए इसमें जो घटक द्रव्य रहेगा वो ताज़ी हरी एवं उंगली जितनी मोटी गिलोय ली जाती है। इसको विधि में ये है कि गिलोय को पानी में पहले धोकर और उसके छोटे-छोटे टुकड़े करके उलूखल यंत्र में उसको कूट लिया जाता है। फिर उसमें फोर टाइम्स पानी मिला करके उसको रात को भिगो के रख देते हैं और अगले दिन उसको थोड़ा सा मसल कर अग्नि पे रख के पाक करते हैं। पाक करने पर जो काढ़ा जो मिलता है, जो क्वाथ हमें मिलता है, उसको हम फिर से पाक, उसको पकाते रहते हैं अग्नि पे और जब तक कि वो सेमी सॉलिड ना हो जाए, थिक सेमी सॉलिड कंसिस्टेंसी उसकी ना हो जाए, तब तक उसके पानी को इवेपोरेट उसमें से करते रहते हैं। तो जब वो अधिक घन हो जाता है तो उसमें चांसेस रहते हैं कि वो वेसल में जिसमें हम पका रहे हैं वो नीचे उसमें जल जलने लग पड़ता है। तो उसको प्रिवेंट करने के लिए उसे हम कंटिन्यूस स्टिर करना पड़ता है, लगातार उसे हिलाना पड़ता है, और नहीं तो उसे हम डबल जैकेटेड किसी वेसल में, जैसे एक पतीले को वाटर बाथ में रख दिया जाए तो उससे भी कर सकते हैं, या फिर उसको हटा करके हम धूप में उसको सुखा लेते हैं। उसकी उतनी कंसिस्टेंसी हमें रखते हैं ताकि उसकी हम वटी आसानी से बना सकें। तो इसकी मात्रा जो है वो 500 मिलीग्राम तक की टैबलेट इसकी बनाते हैं और उपयोग इसका ज्वर, जीर्ण ज्वर और वात रक्त में इसका किया जाता है।
नेक्स्ट है च्यवनप्राश। तो च्यवनप्राश एक बहुत ही सबसे फेमस जो मैन्युफैक्चरिंग डोसेज फॉर्म यदि अवलेह में कोई है तो वो कॉमर्शियली भी च्यवनप्राश ही है। तो इसमें जो घटक द्रव्य हैं ये बहुत अधिक हैं, लगभग इसमें प्रक्षेप, आंवला और घृत तैल और अन्य क्वाथ द्रव्यों को मिला करके लगभग 48 के आसपास घटक द्रव्य इसमें रहते हैं। तो ये जो टेबल बनाया हुआ है इसमें ऊपर क्वाथ द्रव्य हैं और नीचे इसमें प्रक्षेप द्रव्य हैं। इसमें जो क्वाथ द्रव्य है वो प्रत्येक चार तोला लेना है हर द्रव्य। तो ये वैसे तो 48 ग्राम्स आता है, लेकिन कैलकुलेशन के लिए इजी करने के लिए इसको अप्रॉक्सीमेटली 50 ग्राम्स ईच करके ये सारी कैलकुलेशन इसमें आगे बताई गई है। वही चीज़ इसमें प्रक्षेप द्रव्य में वंशरोचन में भी है, वही पिपली में भी है 100 ग्राम, और बाकी जो प्रक्षेप है दालचीनी, इलायची, तेजपत्र और नागकेसर, ये 50 ग्राम प्रत्येक हमने इसमें लेने हैं। आंवल की या ताज़ा आंवला जो लेना है वो 500 नग लेना है, 500 पीसीज लेने हैं, तो जिसका अप्रॉक्सीमेट वेट 6 केजीज़ के आसपास रहता है। तिल तेल और गोघृत दोनों 300-300 ग्राम, चीनी इसमें 9 किलो, डेढ़ किलो, डेढ़ गुना चीनी आजकल हम प्रयोग करते हैं, लेकिन जो शास्त्रोक्त विधि है उसमें चीनी आंवले से लगभग आधी बताई गई है, लेकिन उसका टेस्ट भी बहुत डिफरेंट रहता है। तो जो सामान्यतः जो हम प्रयोग में करते हैं वो चीनी को आंवले से डेढ़ गुना ही प्रयोग किया जाता है, इसलिए यहाँ पे 9 किलो चीनी के आधार पे ये लिखा गया है। और मधु विधि जो है च्यवनप्राश बनाने की, उसमें ये रहता है कि जितने भी क्वाथ द्रव्य हैं उनको यवकुट करके रात्रि पर्यंत जल में भिगो के रख देते हैं और अगले दिन उसको क्वाथ के लिए अग्नि पर रख देते हैं। जो आंवले हैं हमारे उनको हमने अच्छी तरह से धो करके एक पोटली में बांधकर और जो हमने क्वाथ करने के लिए द्रव्य रखे हैं उसी में लटका देते हैं। जब वो एक चौथाई या वन फोर्थ जब वो क्वाथ रह जाता है शेष, तो उसको हम छान लेते हैं, उतार लेते हैं। इन the mean time जो आंवले हैं वो भी हमारे गल जाते हैं, तो आंवलों को हम अलग से सेपरेट करते हैं और उसको एक जाली पे या कपड़े पर अच्छी प्रकार से घिसा जाता है ताकि उसकी पिष्टी अलग हो जाए, रेशे अलग हो जाएं और बीज अलग हो जाए। बीज को हम डिस्कार्ड कर देते हैं और जो पिष्टी बचती है उसको घी और तेल समभाग गोघृत और तिल तेल में अच्छी प्रकार से भर्जन उसका किया जाता है, उसको फ्राई करते हैं। जो हमने क्वाथ छाना था उसमें हम चीनी को मिला करके चाशनी तैयार करते हैं और ले उसी में जब वो बॉयल हो जाता है तो पिष्टी को भी मिला दिया जाता है।
इसका पाक हम जो क्वाथ में हमने चीनी डाल करके चाशनी तैयार करी और फिर आंवले की पिष्टी जो डाली, इसको हम पाक तब तक करते हैं जब तक कि अवलेह सिद्धि के लक्षण नहीं आ जाते। फिर उस पात्र को नीचे अग्नि से उतार लेते हैं और थोड़ा ठंडा होने पर उसमें प्रक्षेप द्रव्य के सूक्ष्म चूर्ण को अच्छी प्रकार से मिला लिया जाता है और फिर अवलेह जब पूर्ण रूप से ठंडा हो जाता है तो उसमें मधु को मिला करके उसको हम पैकिंग उसकी कर लेते हैं। इसकी मात्रा 12 ग्राम रहती है, अगेन वही एक तोला के बराबर। अनुपान इसका क्षीर और इसके मुख्य उपयोग जो हैं वो कास, श्वास, शतक्षीण, हृदय रोग, स्वर भेद, मेद, ये मेध्य भी है, रसायन भी है और इसके बहुत अन्य महत्वपूर्ण प्रयोग भी चरक संहिता में इस चिकित्सा स्थान में वर्णित किए गए हैं। तो अवलेह कल्पना में यही था, इसमें यही एग्जाम्पल्स जो दो तीन मेन थे ये डिफरेंट फॉर्म्स के हमने इसमें बताए। Thank you.